मांगी और बाहर खेलने के लिए चल पड़ा। यहाँ हम देख रहे हैं कि जब अतुल की मम्मी अतुल से कहती है कि तुम भी सीखो बड़ों का सम्मान कैसे किया जाता है, शेखर को देख करके कम से कम उससे इस बात को सीखो। तो अतुल को ये बातें अच्छी नहीं लगती है अपनी माँ की ये बातें और वो गुस्सा हो जाता है और मुँह फुला करके सोफे पर धम से बैठ जाता है। और तुरंत शेखर बात को समझ जाता है कि शायद उसे पसंद नहीं आया है अतुल को। तो शेखर हँसते हुए बात को संभालता और कहता कि आंटी, ये बातें अतुल को भी पता है। और तुरंत फिर अतुल को कहता है कि उसका, उसके व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए, यानी उसका जो मिजाज जो गुस्से, गुस्सा में बदल रहा था तो उस, उसके मन को ठीक करने के लिए वो उसे कहता है कि चलो बाहर हम लोग खेलने चलेंगे। अतुल वैसे ही मुँह फुलाकर, यानी उसी तरह से क्रोधित होते हुए उठता है और फिर वो कमरे से बाहर निकल जाता है। यानी उसे इस चीज़ की भी आवश्यकता महसूस नहीं होती कि अगर वो घर से बाहर जा रहा है तो आ, अपने मम्मी को या फिर अपने से बड़ों के, वहाँ पर दादा दादी भी थे, मम्मी भी थी, लेकिन वो किसी को भी कुछ कहने की ज़रूरत नहीं समझता, जबकि शेखर आंटी से इजाज़त माँगता है, यानी अनुमति लेता है बाहर खेलने के लिए। यानी शेखर इस काम को करता है, यानी अनुमति लेने का कार्य शेखर करता है कि हम लोग बाहर खेलने जा रहे हैं। आज अतुल के हाथ में एक बड़ी बॉल थी। शेखर और अतुल पार्क में पहुंचकर खेलने लगे, लेकिन अतुल का मन खेल में नहीं लग रहा था। शेखर उसका ध्यान बार बार आकर्षित करने की कोशिश करता, लेकिन वह अनमने मन से फुटबॉल पर पैर मारता रहा। अचानक उसका पैर बॉल की जगह पत्थर से टकरा गया और वह मुँह के बल ज़मीन पर गिर पड़ा। तो यहाँ आगे जो घटना हो रही है कि वो दोनों खेलने के लिए पार्क में पहुँचते हैं और शेखर आ, उसके संग खेलने लगता है। अतुल एक बड़ा सा बॉल लेकर के आया था और वे दोनों उस बॉल से खेलने लगते हैं। लेकिन शेखर इस बात को देखता है कि आज अतुल का ध्यान खिलौने खेलने में नहीं था, यानी वो बॉल को बड़े ही अनमने ढंग से मार रहा था, यानी उसे खेल में बिल्कुल भी रुचि नहीं हो रही थी। और इस तरह से खेलते खेलते वो उसका ध्यान खेल में नहीं होने के कारण अचानक वो उसका पैर जो है पत्थर से टकरा जाता है बॉल की जगह, और वो पत्थर की वजह से आ, उसके उसका संतुलन बिगड़ जाता है और वो मुँह के बल गिर पड़ता है ज़मीन पर।
उसने चारों तरफ़ नज़र घुमाई कि कोई उसे आकर उठाए, लेकिन किसी का भी ध्यान उसकी तरफ़ नहीं गया। तो अब गिरने के बाद वो ये सोच रहा है कि शायद कोई आकर के उसे उठाए, उठाएगा, लेकिन कोई भी उसकी तरफ़ ध्यान नहीं दे रहा है। सभी अपने अपने खेलों में व्यस्त हैं। मोहन और रमेश, ये भी उसके दो मित्र थे। तो ये दोनों मित्र भी उसे देखते, गिरा हुआ देखते हैं, लेकिन वे वहीं खेल रहे थे। उसको देख करके वे आगे चले गए। यानी उसे उठाने की कोशिश नहीं करते हैं, बल्कि उसे देख करके और उसे वैसे ही छोड़ करके आगे बढ़ जाते हैं। अतुल को रोना आ रहा था कि तभी शेखर ने उसे कंधा पकड़कर उठाया। यानी अब अतुल को रोना आने लगा था कि उसे रमेश और मोहन देख करके भी उसे नहीं उठाते हैं और उसे देख करके, उसे देख करके भी अनदेखा करके आगे बढ़ जाते हैं। और ये बात अतुल को बहुत गहराई तक महसूस होती है और उसे रोना आने लगता है। लेकिन तभी शेखर उसके पास आता है और उसे सहारा दे करके, कंधा पकड़ करके, यानी कि सहारा देते हुए उसे उठाता है और उसके कपड़ों से मिट्टी झाड़ने लगा। वह उसके पैरों पर ध्यान से देखने लगा कि कहीं कोई चोट तो नहीं आई। यानी यहाँ देखा, यहाँ पर अतुल का व्यवहार जो है बहुत ही आ, किसी को किस तरह से आ, सहयोग देना है, किस तरह से उसका ख्याल रखना है, यहाँ उस तरह का व्यवहार यहाँ शेखर को शेखर का व्यवहार हम देख रहे हैं। यानी अतुल के गिरने के बाद उसे उठाना, उसके कपड़ों से मिट्टी झाड़ना और फिर ध्यान से देखना कि उसे कोई चोट तो नहीं लगी है। अतुल ने भी झुककर पैरों की तरफ़ देखा। बस थोड़ी सी खरोच के अलावा ज़्यादा चोट नहीं लगी थी। लेकिन अतुल को एहसास हो गया था कि उसकी मदद को आज कोई नहीं आया, केवल शेखर ही उसका सहारा बना। लेकिन अब ये घटना जो था, अतुल को एहसास हो गया, यानी अतुल को अब यह महसूस हो गया था, उसे इस बात का ज्ञान हो गया था कि उसकी मदद के लिए, यानी अगर संकट के समय एकमात्र शेखर ही उसका सहारा बना, शेखर को छोड़ करके दूसरे कोई भी उसके पास नहीं आए।
वह दोनों दोबारा खेलने लगे, लेकिन अतुल का ध्यान खेल पर अभी भी नहीं लग रहा था। तो दोनों फिर से दोबारा खेलने लगते हैं, क्योंकि ज़्यादा चोट नहीं लगी थी तो वे दोबारा खेल को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन अतुल का ध्यान अभी भी खेल पर नहीं लग रहा था। अब उसके इस ध्यान ना लगने पर अब शेखर से रहा नहीं जाता है और उसने कहा, बॉल को रोक करके उससे पूछा, अतुल से पूछा, क्या रे अतुल, क्या हुआ है तुम्हें? खेल पर तुम्हारा ध्यान ही नहीं है। क्या बात है, मुझे नहीं बताओगे? तो एक दोस्त की तरह, क्योंकि ये अतुल और शेखर दोनों दोस्त थे तो शेखर उससे कारण जानना चाहता है कि बार बार वो खेल पर ध्यान क्यों नहीं दे रहा है, उसको क्या हो गया है। और एक अच्छा मित्र अपने मित्र का, मित्र की सहायता पूरी तरह से करना चाहता है। यहाँ पर हम इस गुण को भी देख रहे हैं अतुल में, सॉरी शेखर में। तो अब शेखर अतुल से पूछता है कि तुमको क्या हो गया है, मुझे बताओ। कुछ नहीं शेखर, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, इसलिए चुप हूँ। तो यहाँ पर अतुल ने नीची निगाह कर बोला, यानी वो जवाब नहीं देना चाहता था, उससे वो बचना चाहता था। यानी इस प्रश्न से कि उसे क्या हुआ है, इससे वो बचने की कोशिश करना चाहता है और इसलिए वो नजरें चुराते हुए नीची निगाह करके कहता है कि कुछ नहीं, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, इसलिए चुप हूँ। अच्छा बात बताओ। लेकिन फिर शेखर नहीं मानता है और शेखर दोबारा पूछता है कि अच्छा तो चलो छोड़ो, बात बताओ कि क्या बात है। अरे दोस्त, कुछ नहीं, सब मुझे बुरा ही समझते हैं, आज कोई मेरी सहायता के लिए नहीं आया। अब यहाँ पर अतुल।